धूम्चार एक बार फिर से सुर्कियों में आचकी है खबरों की माने तो आमिर खान की ठग्स ओफ हिंदुस्तान के फर्स्त लुक रिलीज के साथ ही यश्राज फिल्म्स धूम्चार की आधेकारिक खोशना भी कर दी जाएगी आमिर खान स्टार फिल्म ठग्स ओफ हिंदुस्तान दिवाली पर रिलीज होने वाली है वहीं अगर धून चार की बात की जाए तो सुत्रों के अनुसार फिल्म में मुख्य किरदार के लिए पहले सल्मान खान को फाइनल किया जा रहा था लेकिन फिल्म से सल्मान का नाम हटा कर अब शाहरुक खान को फाइनल किया गया है यह जबरदस्थ एक्षन फिल्म होगी जहां शाहरुक कई खतरनाक स्टंट करते दिखने वाले हैं शाहरुक से पहले फिल्म में सल्मा, न खान, रनवीर सिंग का नाम भी जोड़ा गया था, लेकिन निर्माता की खोज शाहरुक खान पर आकर ही रुकी है, इस से पहले धून की एक, दो और तीन सीरिज में हमने जौन अबराहम, रितिक रोशन और आमिर खान को काफी खतरनाक एक्षन और स्टंट करते देखा जा चुका है, लिहाजा शाहरुक से भी फैंस को ऐसी ही उमीद होगी, आनन देल राय की फिल्म जीरो की रिलीज के साथ ही शाहरुक धून चार पर काम शुरू कर देंगे